कच्छा तीन पाड़ पांच नीदगे दोए प्रेस्ण एक सब्दार्थ हिर्दय हिर्दय में आपा घमंड औरन दूसरों को सार सक्त या बल नियरे पास में कुंडल नावे विपता विपत्ति बडेन बडे को सुजन सजन मुक्ताहार मोतियों की माला केर केला मुए मरे बुजंग सांप कवीर ने कैसी वाणी बोलने को कहा है उत्तर कवीर जी ने मन का घमंड त्याक कर ऐसी वाणी बोलने के लिए कहा है जिससे दूसरों को सुक मिले और अपना मन सीतल हो जाए जाए सीतल हो जाए हा सजन किसलिए सरी धारण करते हैं उत्तर सजन दूसरों की सेवा करने के लिए सरीर धारण करते हैं गा निंदक को अपने निकट क्यों रखना चाहिए, उत्तर निंदक को अपने निकट रखना चाहिए क्यों के वह, छोटी से छोटी गल्ती होने पर सचेत करता है, गा अच्छे लोग संपत किसलिए एकत्र करते हैं, उत्तर अच्छे लोग संपत दूसरों के कार के लिए एकत करते हैं प्रस्ण तीन उपार योक्तो धारण के अनुसार नेमने लिगित दो हों का संदर्व एवं प्रसंग सहित वावार्थ लिगिए कस्तुरी कुंडल वसे डौट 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 दुनिया देखे नाएं संदर्व एवं प्रसंग प्रस्तु दौगा हमारे पाठे पुष्टक स्पर्ष के नीद के दोहे नामक पाठ से लिया गया है इस दोहे के रचेता प्रसिद संद कवीरदास जी है इस दोहे में कवीरदास जी ने मनुष्य के सरीर में भगवान बस्ते हैं की ओर सारा किया है भावार्थ कवीरदास जी कहते हैं कि जैसे कस्तुरी हिर्ण की नावे में होती है और कस्तुरी की सुगंद उसके सरीर से आती है पर वह उसे जंगल में डूरता रहता है उसी प्रकार मनुष्य के सरीर में भगवान बस्ते हैं या रहते हैं और वह उन्हें सरीर के बाहर ढूरते हुए मृत्यू को प्राप्त हो जाता है बास्त विक्ता नहीं जान पाता है प्रेस्न तीन खर रहिमन दागा प्रेम का डौट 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 गांट पर जाई चंदर्वेबब प्रसंग प्रस्तुत दुआ हमारी पाटे पुष्टक इस पर्स के नीद के दोहे नामक पाट से लिया गया है इस दोहे के रजेता प्रसित संतकवी रहीम जी हैं इस दोहे में रहीम जी ने मनुष्य को प्रेम से रहने की ओर ध्यान दिया है वाबार्त रहीम जी कहते हैं कि मनुष्य को आपस में मिल जुलकर प्रेम सदभाब बिनर्मता से रहना चाहिए क्योंकि एक बार मन मेला होने पर फिर मन नहीं मिलते है जैसे एक बार धागा तूटने पर उसे दुबारा जोडने पर गांट पड़ जाती है प्रेशन चार नीचे इस्तम आ में भावार्त और वा में दोहे की प्रतम पंक्ती दी गई है इनके मेल मिलाईए इसमें मेल मिले हुए हैं आमने सामने लिखा हुआ है गमन को त्याकर नीती मीटी बानी बोलनी चाहिए ऐसी बानी बोलिये मन का आपा खोए दुर्बल को कभी नहीं सताना चाहिए दुर्बल को न सताइए जाकी मोटी हाए कुसंगत का सजनों पर कोई अस्प्रभाव नहीं पड़ता जो रहिम उत्तम प्रकरत का कर सकत कुसंग धनका संचे सजन दूसरों के लिए करते हैं तरवर फल नहीं खात है सरवर पीहन पान विसेश अवसर पर जो काम छोटे कर देते हैं उसे बड़े नहीं कर पाते रहिमन देख बड़ेन को लगुन दीजै डार पेशन पांच उन दोहों को छाट कर लिखिये जिन में ये बाते कही गई हों का सच बोलने वाले के हिर्दे में भगवान रहते हैं साच बराबर तब नहीं जूट बराबर पाप जाके हिर्दे साच है ताके हिर्दे आप भगवान तो सब गेर्दे में हैं पर लोग उसे नहीं देखते कस्तूरी कुंडल बसे म्रगडूडे बनमाए ऐसे घट-घट राम हैं दुनिया देखे ना है प्रश्न पांच गः सब कुछ ईश्वर ही करता है मनुष्ट के हाथ में कुछ नहीं है दुहा साहव सो सब होत है मनने दे कुछ ना है राई ते परवद करे परवद राई मा है गा प्रेम संबंद को कभी नहीं तोड़ना चाहिए क्योंकि एक बार तूट जाने पर वह फिर नहीं जुड़ता दुहा रहिमन दा गा प्रेम गा मद्द तोरों चटकाई जोरे ते फिर ना जुरे जुरे गांट पर जाई अना भीग मांगने वाले लोग मेरे भीग मांगने वाले लोग मरे हुए के समान होते हैं दुहा रहिमन वे नर मर चुके जे कवह मांगन जाए है ओनते पहले वे मुए जिन मुखो निक सतना है झाल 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 झाल